Hello and welcome back और आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं plasma protein के बारे में। सो, आज मैं आपको एक ट्रिक बताने वाला हूँ जिसकी हेल्प से आप जितने भी plasma proteins हैं उन्हें याद कर सकते हैं और plasma protein हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है राइट सो उससे पहले मैं थोड़ा सा ब्लड कंपोजिशन के बारे में बात करता हूँ। सिर्फ तीस पैंतीस सेकंड लगेंगे। सो, देखिए अगर हम लोग ब्लड के बारे में बात करें सो ब्लड जो हमारा बना होता है वो वो दो चीज़ से मिलकर बना होता है। एक होता है आपका plasma और उसके बाद से आपका होता है फॉर्म्ड एलिमेंट्स फॉर्म्ड एलिमेंट्स या फिर आप ब्लड सेल्स भी बोल सकते हैं ओके सो plasma में फिर देखिए आप बहुत सारे इलेक्ट्रोलाइट्स वगैरह प्रेजेंट होते हैं plasma protein प्रेजेंट होते हैं राइट और बहुत सारे आयंस वगैरह होते हैं, ठीक है वाटर वगैरह होता है। तो हम उसके बारे में बात नहीं करेंगे। आज सिर्फ हम लोग सिर्फ plasma protein के बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है? उसके बाद से फॉर्म्ड एलिमेंट्स के बारे में आप लोग जानते ही हैं, जो आरबीसी होता है डब्ल्यूबीसी होता है प्लेटलेट्स वगैरह होते हैं राइट तो इसके अलावा अब देखते हैं अगर ब्लड का कंपोजिशन के बारे में बात करें तो ब्लड में आपका जो 55 परसेंट होता है वो आपका plasma बनाता है, ठीक है? और रिमेनिंग जो आपका 45 परसेंट है वो फिर आपका फॉर्म्ड एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है? सो आज हम लोग बात करने वाले हैं plasma plasma में भी वो भी plasma protein के बारे में, ठीक है? सिर्फ plasma protein के बारे में बात करेंगे, ठीक है? अब एक्चुअली होता क्या है कि जो एक छोटा सा बच्चों को कंफ्यूजन होता है, ठीक है? सीरम में और plasma में क्या फ़र्क है, ठीक है? सो plasma में एक्चुअली क्या होता है ना कि plasma से अगर आप क्लॉटिंग फैक्टर्स को हटा दें, ठीक है? तो जो आपका बचेगा वो क्या होता है आपका सीरम कहलाता है, ठीक है? So plasma without clotting factor is nothing but serum okay तो इसे आप याद रखिएगा कि बहुत सारा जग, बहुत सारी जगहों में एग्जाम में ऐसा लिखा रहता है कि plasma minus clotting factor is equal to what ठीक है? तो आपका वहाँ पे सीरम होगा, ठीक है? तो सीरम में आपका Fibrinogen या फिर दूसरे अदर क्लॉटिंग फैक्टर्स प्रेजेंट नहीं होते हैं ओके सिर्फ ये होता है। इसके अलावा plasma आपका क्या है? ये plasma एक कॉम्प्लेक्स मिक्सचर है किस चीज़ का? प्रोटीन्स वगैरह का, ठीक है? ये सब कॉम्प्लेक्स मिक्सचर ऑफ प्रोटीन्स आप बोल सकते हैं, ठीक है? अगर कोई पूछता है कि plasma क्या है। और इसके अलावा अब देखिए एक्चुअली होता क्या है कि जब एक प्रोसेस है सॉल्टिंग आउट प्रोसेस तो सॉल्टिंग आउट प्रोसेस से हम लोग क्या करते हैं plasma proteins को हम लोग सेपरेट करते हैं या फिर फाइंड करते हैं। तो जैसे सॉल्टिंग आउट प्रोसेस से हम लोग जब plasma protein को बांटते हैं ना तो हमें तीन तरह के plasma proteins मिलते हैं। चलिए तो फिर वही तीन तरह के कौन कौन से plasma proteins हैं और उन्हें हम कैसे याद रखें, इसी का आज मैं आपको ट्रिक बताने वाला हूँ, ठीक है? सो अब देखें, अगर हम सॉल्टिंग आउट प्रोसेस से जब plasma proteins को बांटते हैं ना तो तीन तरह के plasma हमें मिलते हैं और वो कौन कौन सा है मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है? देखिए तो सॉल्टिंग आउट प्रोसेस से हमें तीन तरह का plasma मिलता है। पहला आपका जो होता है वो होता है आपका Albumin Albumin होता है, उसके बाद से आपका मिलता है Globulin Globulin ओके और फिर तीसरा आपका जो मिलता है वो होता है आपका Fibrinogen Fibrinogen ओके सो ये तीन तरह के आपके plasma proteins मिलते हैं और इन तीनों में से सबसे ज़्यादा जो होता है आपका 55 पर fifty five to sixty percent जो इसका कंट्रीब्यूशन होता है plasma protein में वो Albumin का होता है मैक्सिमम। सारे बच्चे जानते हैं Albumin Albumin, ठीक है। इसके अलावा हम लोग एडिमा वगैरह में बहुत सारी चीज़ों में कोलाइडल ऑस्मोटिक प्रेशर, ठीक है, ये सब या oncotic oncotic pressure, colloidal oncotic pressure बोलते हैं, ठीक है। तो ये सब ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं उसके लिए, ओके। सो अभी हम लोग बात करेंगे तो देखो एक्चुअली जो Albumin है ना, Albumin सिर्फ सिंगल ही होता है, ठीक है, एक ही है, इसमें फर्दर कोई फर्दर दूसरे तरह के Albumin नहीं होते हैं, सिर्फ Albumin एक होता है pre albumin, albumin pre albumin it's same, ठीक है। आप वैसे ही प्री Albumin बोलो या Albumin बोलो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, प्री Albumin फिर Albumin, सो इसमें एक ही होता है, इसका कोई फर्दर दूसरे तरह के Albumin नहीं होते हैं, ठीक है। और Fibrinogen भी ये अपना सिंगल है, इसका कोई फर्दर कोई डिवीजन नहीं है। लेकिन अब हम Globulin के बारे में अगर हम लोग बात करें तो Globulin में फर्दर बहुत तरह के ग्लोबुलिन्स होते हैं। कौन कौन से होते हैं? देखिए अल्फा वन Globulin होता है, अल्फा टू Globulin होता है, बीटा Globulin होता है और आपका गामा Globulin होता है, ठीक है। और फिर अल्फा वन Globulin भी बहुत तरह के होते हैं, बीटा अल्फा टू भी बहुत तरह के होते हैं, बीटा भी बहुत तरह के होते हैं और गामा भी बहुत तरह के होते हैं, ठीक है। तो अब देखो Albumin, Globulin और Fibrinogen ये सारे बच्चों को याद रहता है। हमारे लिए चैलेंजिंग पार्ट ये होता है कि हम अल्फा वन Albumin जो Globulin है या फिर अल्फा टू ग्लोबुलिन्स हैं उनको कैसे याद रखें, ठीक है। सो मैं आपको अभी वही ट्रिक बताने वाला हूँ, ठीक है। सो अब देखिए आपको एक छोटा सा एक दिमाग में एक ये हो गया होगा कि हाँ भाई कैसे स्टडी करना है इसका, ठीक है। सो अब मैं आपको जो ट्रिक बता रहा हूँ जिसकी हेल्प से हम लोग जो ग्लोबुलिन्स प्रोटीन्स हैं जैसे अल्फा वन हुआ, अल्फा टू हुआ, बीटा हुआ, गामा हुआ, उन्हें कैसे याद रखें, ठीक है। सो अब देखिए जो ग्लोबुलिन्स प्रोटीन है मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, Globulin जो प्रोटीन्स हैं उन्हें कैसे याद रखें। तो मैं क्या करता हूँ कि इस बोर्ड को मैं बांट देता हूँ, ठीक है, कुछ सेक्शन में, ताकि आपको, आपको एक्चुअली वन बाय वन लिखूंगा तो फिर मिटाना पड़ेगा, तो फिर जो पीछे वाला है फिर आपके दिमाग से वो मे बी निकल जाए। अगर एक साथ रहेगा तो आप कंपेयर कर सकते हैं या फिर अच्छे से गेट कर पाएंगे, ठीक है। सो देखिए मैं इसे बांट देता हूँ इस बोर्ड को तीन पार्ट में, ठीक है। उसके बाद से मैं आपको बताता हूँ कि कैसे करना है। तो इसके लिए एक छोटा सा सेंटेंस, बहुत ही फनी सेंटेंस है, ठीक है, वो मैं लिखूंगा और फिर आपको बताऊंगा कि वो कौन-कौन से Globulin प्रोटीन्स हैं, ओके। सो इसके लिए एक छोटा सा सेंटेंस है, पहले मैं <laughs> ये भी लिख दूं कि कौन सा सेक्शन किसके लिए है। तो ये है आपका अल्फा वन Globulin के लिए, ठीक है, ये है आपका अल्फ़ा टू Globulin के लिए, ओके, और ये है आपका बीटा Globulin के लिए, बीटा Globulin के लिए। और जो गामा है, इसके बाद ये बताने के बाद मैं आपको गामा Globulin के बारे में बताऊंगा, ठीक है। सो इसके लिए जो सेंटेंस है आपका, एक्चुअली वो सेंटेंस एक ही है, एक साथ ही है, लेकिन उसका तीन टुकड़ा है, ठीक है, तीन पार्ट है, ठीक है। तो अब देखिए, मैं पहले सेंटेंस लिखूंगा ताकि आपको अच्छे से अंडरस्टैंडिंग हो जाए, उस सेंटेंस का मतलब पूरा क्लियर हो जाए, उसके बाद से आपको इसको याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ओके, देखिए, तो इसके लिए a lot of, a lot of rats told cats, देखिए मैंने लिखा है a lot of rats told cats my healthy, my healthy pretty cats। देखिए, a lots of, a lot of rats told cats my healthy pretty cats let's have, let's have party tonight, let's have party tonight. Okay, so देखिए इनकी हिम्मत देखिए, चूहा बिल्ली बिल्लियों से बोल रहे हैं कि चलो पार्टी करते हैं, कहीं इन्हीं का पार्टी ना हो जाए, ठीक है। सो ये देखो यहाँ पे a lot, a lot of rats told cats my healthy pretty cats let's have party tonight. Okay, इस सेंटेंस से जितने भी आपके गामा Globulin से प्रोटीन से वो याद हो जाएंगे। एक्चुअली ये मैंने बनाया था जब मेरा सेमेस्टर एग्जाम था मेरी यूनिवर्सिटी में, ठीक है, क्योंकि मैं, मुझे लगा था कि कहीं इससे कुछ पूछ दे, ठीक है, लेकिन क्वेश्चंस इससे आए थे लेकिन दूसरे तरह के थे, मतलब उनकी नेमिंग के रिलेटेड नहीं थे। ओके, सो चलिए फिर मैं बताता हूँ कि कैसे कैसे उनका नाम याद रखना है। सो यहाँ पे देखें ए से हो जाएगा आपका, तो फिर देखिए सेम वैसे ही फंडा जो हम लोग अप्लाई करते हैं, हर वर्ड का जो पहला लेटर होगा वो क्या करेगा, एक गामा Globulin को, सॉरी एक Globulin प्रोटीन को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। सो अब देखिए ए से हो जाएगा अल्फा वन, और देखिए जो भी अल्फा वन अल्फा टू या बीटा है ना, सो पहले वाले में वो लगेगा, ठीक है, पहले वाले जो प्रोटीन होगा उसमें वो लगेगा, ठीक है। सो देखिए अल्फा, अल्फा Globulin है तो पहले वाले में अल्फा वन लगेगा। सो इससे हो जाएगा, ए से हो जाएगा आपका anti trypsin, okay sorry anti trypsin, और एल से हो जाएगा alpha one lipo protein, okay, O से हो जाएगा आपका ओरोसोम्यूकोइड, ओके, आर से हो जाएगा आपका retinol, retinol binding protein, retinol binding protein. और टी से हो जाएगा आपका thyroxine, thyroxine binding, binding globulin. और आपका सी से हो जाएगा आपका cortisol, cortisol, sorry, cortisol binding protein. Okay, so देखिए यहाँ पे a lot, uh, a lot of rats stole cats से आपका सेंटेंस हो जाएगा अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन देखिए, और उसके बाद से एल से आपको lipoprotein, orosomucoid, retinol binding protein, thyroxine binding globulin and cortisol binding protein. और इस तरह आपके ये जितने की जितने भी प्रोटीन हैं ये सब के सब अल्फा वन Globulin प्रोटीन है, ठीक है। उसके बाद आपका ये आ जाता है अल्फा टू Globulin प्रोटीन के बारे में, ठीक है। सो एम से हो जाएगा आपका, देखिए ये पहला है तो इसको अल्फा टू लिखेंगे, अल्फा टू मैक्रो Globulin. एस से हो जाएगा आपका हैप्टोग्लोबिन, सॉरी हैप्टोग्लोबिन। और पी से हो जाएगा आपका प्रोथ्रोम्बिन और सी से हो जाएगा आपका सेरुलो, और एक जस्ट ए मिनट, सेरुलोप्लाज्मिन, ओके। और इसको हम लोग ट्रांसफेरिन भी बोलते हैं, ठीक है, सॉरी नहीं, इसको हम लोग ट्रांसफेरिन बोलते हैं, ओके। अब देखिए यहाँ पे माई हेल्दी प्रीटी कैट से हो जाएगा आपका एम से हो जाएगा मैक्रोग्लोबिन, उसके बाद से एल से हो जाएगा आपका हैप्टोग्लोबिन, उसके बाद से पी से हो जाएगा प्रोथ्रोम्बिन एंड सी से हो जाएगा आपका सेरुलोप्लाज्मिन। और इस तरह जितने भी ये प्रोटीन्स हैं ये सब के सब आपके अल्फा टू Globulin प्रोटीन्स हैं। इसके अलावा अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पे बीटा Globulin के बारे में, ठीक है। तो बीटा Globulin के बारे में बात करें तो एल से हो जाएगा आपका, सो फिर देखिए बीटा है तो पहले में आपको बीटा यूज करना है, बीटा लाइपो प्रोटीन, ओके। फिर एस से हो जाएगा आपका हेमोपैक्सिन, सॉरी हेमोपैक्सिन, और पी से हो जाएगा आपका प्लाज्मिनोजन, प्लाज्मिनोजन, नोजन और टी से हो जाए आपका ट्रांसफेरिन ओके और इस तरह ये जितने भी प्रोटीन्स हैं आपके, ये बीटा Globulin प्रोटीन है, ठीक है? सो इसके अलावा अब जो बचता है हमारा, वो बचता है आपका गामा Globulin के बारे में। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ गामा Globulin के बारे में, ठीक है? और वो है आपका, देखिए, गामा Globulin के बारे में अगर बात करें तो देखिए जितने भी हमारे पास इम्यूनोग्लोबुलिन्स है, ठीक है, वो जैसे एंटीबॉडीज़ वगैरह, वो सब के सब किसमें आ जाते हैं आपके गामा Globulin में आ जाते हैं, ठीक है। सो इम्यूनोग्लोबुलिन जितने भी हैं सब के सब गामा Globulin है, ठीक है। और उसको याद करने का जो तरीका है वो बहुत ही सिंपल है और सब लोग आई थिंक जानते भी होंगे, ठीक है। गेम से याद रखते हैं, ठीक है, जी ए एम ई डी, ठीक है। जैसे I G G, I G A, I G M, I G E and I G D. So ये जितने भी आपके एंटीबॉडीज इम्यूनोग्लोबुलिन है वो सब के सब आपके किसमें आ जाते हैं, आपके गामा Globulin से आ जाते हैं, ठीक है। सो आज के लिए इतने ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, take care.
Thanks for watching. Please like and subscribe to get more useful videos.